असलावन को नाजीन माहे शेफ वेसल तहां टी सोप्या किचन विद्वेसल तमाम पहती प्रोग्राम धर्थी टीवी ते ते आजला खणी आए हो हिनमें मज़ेदा काईब था खारा है तो है घसाब साब ही रेसेपे था के ताहां है फ़माइश हूं जे मुताफिक पूरी हूं अई मोसा माहे काई गर्मी में कोशिश केंदा इडा कादा थाईउं जे में मिर्ज ल्क्त खाट उदे ऐसे तास ना थिए तो अजमा मत्र जो बिल्कु इस थाइं पर पटातन जी के भाजी थाइं पर वे कुछ सिंपल जीरे वरा आलू यानि जीरा आलू थाइं पर आई रेसेपी असना थाइंडा सी डाल्डा कुकिंग ओल सगर डाल्डा कुकिंग ओल तमाम बेतरीन कुकिंग ओल है वाइटेमिन A, EAD का बरपूरा लो कोलेस्ट परोसा क्योंकि डालडा कभी भी सहत और क्वालिटी पर कंप्रोमाइज नहीं करता। बेतरीन रेसेपी इसमें बनती हैं बनासपती घी भी बहुत ही अच्छा है इनका तो यह आप मार्केट से ले सकते हैं मलका फूड की वसीरेंज है मलका फूड की वसीरेंज आप ले सकत नहीं में आम नमक के बज़ए हमालियन पिंक सॉल्ट का इस्थमाल किया हूए तो मलका फूड की रेसिपी बनाएं अद्रकलैसन का पेस्ट बहुत ही जबर दिनका है बना बनाय मिलता है और मालियन पिंक सॉल्ट है आप यूस करें बहतरीन इसमें टेस्ट राता है खानों म तो आज की जो हम रेसीपी बना रहे हैं बहुत ही मज़एदार गर्मिया हैं गर्मियों के इसाबसे आपको खाने बनाना सिखारों जिसमें हम बना रहे हैं मटर पुलाव बिल्कुल सिंपल साबत करम मसाले के साथ ज्यादा में कोई spices नहीं होंगे, बहुत ही डिफरेंट था होगा इसको कचुमबर अले राइते के साथ खाये है नॉरमल नहीं के साथ काई वैसे यह ताम टमाटक री चतनी के साथ का सकते हैं, भहुत ही डिफरेंट था लगए है अचार साथ रख सब्सक्राइब करेंगी तो जैसे प्रोग्राम अप्लोड होगा आपको नोटिफिकेशन आतर रहेगा सबसे पहले में स्टार्ट करेंगे यहां पे राइस की रेसिपी जो हम बना रहे हैं मत्र वाले चावर आतर ताय। आपक बना है ओके एंस-टीजीड़ार में प्तर वाले चावर चावरानी वत्तिया पाते सिल्मे शाट प्तिया थी विजदना कंद कॉकिंग ऑईल पतीला रख ours in missing कोकिंग ओ कुकंग ओयल हम डालेंगे हैं भाफ कप जितना से जीदा ओएल इस तो इस देगा इसथे जबार और कर स सपोड़ारिय थिस मालवल एल कि सबस्थ आप कंदासी को किंग ओयल को किंग ओयल जी है इंते गरम थेंदों हें मैं विजंदासी खावजड या एक बड़ी प्यास को प्यास को अफंगर ग्लॉडर्दा ने करना है बार अफ चेंज यहां पर फिर हम सेदोंद सबस्त्री करें मसाले या बहुत ज्यादा डॉल feels पर उसे क्या होता है, कि चावलो का कलर चेंज हो जाता है, यहाँ पर हम लेंगे सावित गरम मसाला, सावित गरम मसाले में हमापैस क्या जा रहे हैं, दो अदद तेस पत्ते हैं, ठीक है, लॉंग जाएगी इसमें चार अदद, दस से बारा सावित काली मिरच है, छोटी सावित का नंडबा G घनड़ तेस पत्ता बहु जीरो एक क चाईज लॉंग जाएगी ञएजी जिए बहुत दार चीनी ची जी स्टिक, दो अदद दारचीनी कि स्टिक डाल देंगे, जैसे यहां पर प्यास हमारा हो जाएगा, गोल्डन फ्राय अची तर आपने अपने प्र भागार पींटर नमक जो भाणा के साधित गरम मसाले, इसका बनेगा भागार siya, तबी दागार, प्रांक कर दो, चाहिए रख दिया है करें थोड़ा सा नमक ढल दिया करें, जल्दी ब्राउन थाफ बांसी पानी खुश्क हो जाता है, इसे फॉड़ा सा विजन दासी लुण तरह के ब्रावन हो जाता है। जब ब्रावन होने बहुत ज्यादा डार्क नहीं करना है। ब्रावन होने लगा हम इसमें डाल देंगे आधा किलो चावल हैं तो इसमें डेड़ पाव मतर होने चाहिए। जैब अधी किожетदा डाल ज़ना आपने तारण पाम घबान जाए। मतर डालकर अपने इसको अच्छी तरह अभी कलर जिँच कर रहना है। बाद हम इसमें डालनेगे तमाटर, जब तर माटर नरम होका मतर भी हमारा फ्राय होका अची तरह और विसके बाद हम इसमें मसालेंगे अर इसमें मसालों में कुछ भी नहीं है सिर्फ कुटी वी लाल मिरत जाएगी इसमे एक चाया का चमच और नमक आदा किलो की चावल हैं और डेढ़ पौओ मतर हैं तो उस हिसाब से नमक यहां पे मैं एट करूँगा दो खाने के चमच ठीक है आदा किलो चावल किसाब और डेड़ पाओ हमारे मटग है तो दो खाने के चमच हम यहाँ पर डाल देंगे क्या नमक बग खाने जाओ चमचा यह ते लूर भी जंदा सी आई हिक चाई जो चमचो कुट्यल गाडा में सिर्फ लेवर डेड़ लाइन में देना सी यहाँ पर हाथ में आपको नजार होगा दो खाने की चमच नमक है और कुटी भी लाल मिरच चली गई है इसमें कितनी एक चाई का चमच इसको अच्छी तरह फ्राय करेंगे ताकि टमाटर हमारे नरम हो जाए प्यास का कड़र भी चेंज हो गया है और यहाँ पर मटर भी हमारे फ्रायाना शुरू गए अब थोड़ी आंच हलकी करेंगे चावल जो भिगो के रखा था चावल बासमती चावल आपने यूज करने चावल को आपने 20 मिनट 15-20-25 मिन इस ता भिगो देना तब आप देखेंगे मटर क्यूंके जल्दी गल जाता है तो मटर के साथ ही हमने इसमें अब डाल देने हैं चावल ठीक है चावल डालने के बाद आपने इसमें पानी आप दोना है हमेशा चावल पहले डाला करें इसमें मटरों में मिक्स कर दिया चावलों को इसका कलर इसी तरह वाइट रहेगा और बड़े जबस से चावल बनेंगे चावलन के हैं ते मटर सागड मिक्स का इछना सी चुलो थोड़ो महलकों करी शरीवा हिससा पेतर मिक्स थी वियो मिक्स खन था पो असाहन में 6 वियुआ पानी सी हांए यसान में पानी हमें पानी हमैशा बतांके चेहें दो है चावलन का हिक इंच मते वियुआध चौवल बिलकूल परफेक्ट हंदा अद्ध किलो चावल Northern cup ले इसाफ़वा有 का पानी का वी होँद्दवा जबरस से हमारे मटर वाले चावल तियार हो जाएंगे, ठीक है, इसको थोड़ा चूला तेज कर रहा हूं ताकि यह हमारे पकना शोजा, अब सेकंड रेसेपी हमारी क्या है, सेकंड रेसेपी हमारी है आलू, ठीक है, वो भी स्टार्ट कर देते हैं, वी रेसेपी चाहे थे, पटाटन जी भाजी यहा है, जिको है जीरे वाला आलू, जीरे वाले आलू बना रहे हैं, बिक्कोर सिंपल, इजी, पानी खुश कर देते हैं, इसके लिए हमने आलू लेना ही, आधा किलो ले ले ले, डेड़ पॉ ले ले, आलू को काटके, पानी में डिप किया करें, उसस स्लाइसेज में क्टिंग किया वा है, पाटेटा स्लाइसेज में कटिंग थियलें, और इसमें इमने डालनी है हैं तही, ये थोड़ा गर्मियों के घिहाब से थोड़ा बैलन्स राहे का, तमाटर डलना चाहे तो दो साहे हैं, मैं अईमिंघ का इस्तामाल कर वह जल हुँ, तहीं हम या पर लेंगे एक कप से थोड़ा कम, आधा पाउर थोड़ा सौस से ज्यादा और मसालों में इसमें किया जाएगा, कुटीवी लाल मिर्च जाएगी एक चाय का चमच, हल्दी पॉडर एक चाय का चमच जीरा है, यहाँ पर भरके डेड़ चाय का चमच, नमक आथा चमच, और कसूरी मेती, खोश्क मेती जाएगी इसमें एक चाय का चमच बस यह चीज़े जाएगी, बिक्को सिंपल मज़ेदा, जीरे वाले आलू बना रहे हैं चमच, हर्झ, यहाँ बसुर्ण रहे हैं लुटल इप खोश्क मेती झाएग हैं नून अठ चाय का चमच, बस्योदी जीरेवारा शाय का डेड़ बनाई हैं इस पॉल एइसमें एक तो इसका गएगी तो इसका नहाँ झाएगी पॉला बनाएं यहाँ झाएगी झाव Novaeln पानी डाला था तो इसमें बॉइलिंग आएगी चूला में तेज कर रहा हूं जब बॉइलिंग आएगी पानी खुश्प होगा तो इसको कवर लगा के हमने दम पे लगा देना 20 मिनट के लिए एक शौट ब्रेक पे जाने ब्रेक के बादा के हम आलू की रैसेपी स्टार्ट क कहीं नी चाहिएगा लेते इंग शौट ब्रेक में पानी विदो इमाचो इनके पानी खुश्क थी वनने तपो इनके कवर कंदा से आने जो पानी खुश्क ना थिवा तहेते बेब आसे असां चाकनन दासी कुकिंग ओल डालदा कुकिंग ओल तक पाटाटन में लाई वदी तो यहां पर जैसे ओल गरम और तो यहां पर जैसे और गरम होगा तो हम इसमें डालेंगे आलू पहले सबसे पहले हमने आलू को फ्राइ करना आ है यहां पर हमने आलू लेने आदा किलो जितने या तेड़ पाउ जितने भी आपके पास हैं आपको अच्छे रखते हैं आप उससाबसे दर आलू का इस्तमाल करेंगे पाटाटा हेते असावाट डेट पाक आदे किलो जैते जब पाटाटा ने में वीच नदासी आलू सारे अरड आलू को पहले हम करेंगे फ्राइए ठीक है आदा किलो वेछ पाउ जितने आपको पसंदों अपने डाल देने आलू को अपने करना है फ्राइए चार-पांच मिनित तक आलू को हमने करना है चार का पंजिमेंंटा इस पताटान केटे कल्दासी अब्राइए कि अर इसको करते हैं, कवर चाबलो को, इसका कलर है, बिल्कुल वाइट, इसको लगा देंगे, कवर, कवर करके आपने इसको 20 मिनिट भूल जाना है, ठीक है, वीम इंटन ताइन के विसारे जज़ो, ए पचंदा रांदा है, ते भी ए पासे असा, पटाटा क्योंकर फ्राइए, आलू को अपने अच्छी तरफ प्राय करना है, चार से पांच मिनिट तरक आलू का कलर आना चाहिए, ठीक है, आलू को अच्छी तरफ प्राय करना है, आज कल नए आलू आ रहा है, आलू जो नए आ रहा है, वो आपने लेने हैं, पुराने आलू क्या होता है, वो औली से हो पानी चोड़ते हैं और उसमें मिठास भी आ रही है नए आलू लें देख के लिए मीठे आलू जो होते हैं वह फिर पकाने के बड़ टूपना शुरू हो जाते हैं एक दम वह अजीव सा उसका टेक्स्च्चर हो जाता है तो आलू हमेशा देख के लिए करें अच्छे लें औ जब अमारे ने जब तक क्षच्च्चा अलू हमारा फry यह अजीद हो तर रहे हैं उस दौरान इसमें एक लिए ए मीजा चला गिया प्यास जानीशा आ कि प्यास जालने के बाद आपने प्यास को मिक्स कर ने तक कि आलू प्र्मी ने कासे हमार नर्म होने के ताकिव म्हार थोड़ी दिर के बाद डालूगा सिर्फ मैस मेस में डालूटी जब आलू वरा था ना तो उसने हरी मिरच अगर आप डाल दे ढ़ी UK वालो दाल दें दो अद्दर काट बोता है मोटी वाली में को बनना फ्रवार न इस उतल न भी आलू से वह अधर के लिए दस फीसद 15 फीसद गल गया तो इसमें हम डाल देंगे मसाले जिसमें डालेंगे कुट्टी वी लालमरच एक चाय का चमच अल्थी पॉटर एक चाय का चमच जीरा डेढ़ चाय का चमच कसूरी में थी जीरे वाले जावली के जावली जाहे रिर दावे जीरे वाले जावली थावली खृरी आली जी बेले बाले मेले गब मसाले में मज़िदार टेस्ट के साथ इसको हम प्रेंऑने, तरह मिक्सरे जाएंगे आप शुरू हम आपने, अब हम पर डालेंगे दही, दही को हमने अशी तरह पहेंट के डालना ठीके, यह में पास दही है, एक कप से थोड़ी सी ज्यादा है आदा जब पाए के करीब होगी दभी ठीक हे ए दोड़ी भरी यह भ फ़ीं ही नहीं अधी եोड़ी सी ज्यादा इस तरह के आपने प्रूंने आप एक ठाएट और घृजी एब मसालों से शुषबु से लगि तो हम इसको पर दढ़ेка निया जंग रोधीर पानी थोड़ा होने लें कुश्क ठीक है रही जो पानी ही थोड़ो खुश्क ठीव लगन दो तब पो असाइन वी जन दाशी पानी केट्रो पानी विंदो इनमें अध़ कप जितरो बस चकन दा पटाटा ड़ी सां गड़ गरीविंदा एहों अभी ऐसा फ्राइ के यह हुन्म जब तक ऑईल उपर आएगा दही का पानी खुश्कोगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे अग्व कप पानी डालेंगे तो आपने लगा देना है पंदरा मिनित के लिए आलू बिलकुल गल जाएगा पानी खुश्कोगा अरा धनिया डाल के आपने इसको निकाल देना जबरस तो हम इसमें डाल पर लगा देंगे धकन और इसकी आँच हम कर देंगे अलकी अब यह दस 12 मिनट आपके आलू हो जाएगे त्यार दस 12 मिनट पर अचाए यह जो आलू है इसमें अगर आप अप फलेवर अच्छा देना चाहते हैं तो इसमें आप शिम्ला मिर्च का बिस्त यृ इसके और फ़री आश भी थे पर अच पर फोड़ाई arc निकाल देंगे endeavors यह जो बहने चावल बना हैं मटर वाले लूआगे बहुती ही जबा बंदे हैं इस इस आलू के साथ यह शुटे साथ कह सकती हैं मुरभबों के साथ कह सकती है, यह डिफरेंट से चावलें, गर्मियां हैं, गर्मियों में, हम चाहते हैं कि ऐसी चीजें खाएं, जिसमें मसाले कम हो, इसी रिटी कम हो, और लू चल रही है तो लू से बचने के लिए सबसे, आजकल जिससार लू का बहुत ज़्यादा यह है, और उसके बड़े-बड़े क्यूब्स गुटली के साथ ही डाल देने, पतीले में, एक किलो केरी, डेड़ जग पानी के साथ, छे गिलास पानी के साथ, उसको मेडियम आंच पे बॉाइल कर दें, जब केरी बिल्कुल गल जाएगी, ठंडा कर दें, उतार के और उसको अच् ठेड़ पाउ चीनी डाल देने, छे च्छोटी लाची तोड कर दें ठीक है, और उसको पकाएं इतना कि, अधना के अधना के चीनी के साथ वो पक के गाड़ा सा जिसे स्क्वेश बन जाता है, उसको उतार के थंडा करना है, बोट ज्यादा गाड़ा होना हो अच्छा गाड आप जब बहार से आ रहे हैं कोई आरा गर्मी लग रही है लू चल रही जिस तरह तो एक ग्लास में तो आपने आठ खाने के चम्मच इसी सूरब डाला बरफ डाली और पानी डाल के इसको डिजॉल्फ करें और इसको पीए बहुत जबरसा ही है केरी का शर्बत लू से बचान कि वेल्कम एक नाजीम बेकते होना का पेरी साम तांजी सामुचे के पटाटा मा कवर कया वा है साजा पटाटा तेयर थे अनपया कवर मा टाई शर्यों कवर हटाती है था क्योंकि ये नाओ के बिको हल्वे की तरह गल जाए अब हम क्या करेंगे यहां पे छुरी की नोक से या किसी चमच से आपने आलू ठाना और इसको चेक करना यह तकरिबन गल चुका है 80 परसंट ठीक है 20 परसंट अभी इसमें कसर है तो इसको और पकने देंगे बहुत ज्यादा स्पून नहीं चलाना है देखिए इस तरह यह बनेगा जीरे वाला आलू ठीक है बपरदस बन पानी जो डाला था यह इसका ड्राय होगा अब मैं इसका चूला तेज कर रहा हूं इसी तरह हमने इसको खुश करना अब इसको कवर नहीं करना अब यहां पर हरी मिर्चे लेनी है कड़ाई गोच वाली हरी मिर्चे दो से तीन ले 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 वीच से दो करके समें डाल दें कड आजमा हिनके कट लगा हीं दो, हैं में विजी चजो, हिनसा फ्लेवर भी दो, आई जेस नहीं जो पाणी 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 उसा में विदो ही खोश्कती हीं दो, पाटाटा हुन शेप में इंदा जए तरेल हुन दा इन बिल्खुल, फ्रायत पाटाटान वंगर थेंदा ता असा अगर थेंदा जो आप पाणी ऊच्ची वदा हीचावर असा जो एक लर्ग यावर थेंदा सि यूट्यूब ते चैनल आए धर्ठी टीवी जो ता होते तरस के दो किचन विध फैसल किचन विट नो Серच करें दो सब्सक्राइब कीए लएब ल याक की हो थे तमाम रई धर्ती टीवी इंटरेंबंट एता के तमाम रिशिपीं में ले में लुए है सब रैसिपीज किप प्रोर तीनियों सुबूर सत्ते बजे रिपीड रनों सुबह साथ बजे रिपीड चलता है धर्टी टीवी इंटर्टैन्मेंट पे आप सर्च करेंगी किचन विद फैसल वहां पे आपको ये रेसिपी मिल जाएगी इजी रेसिपी है मज़धार रेसिपी है गर्मियों के सारे, इसे टेपस वगएरा सब आपको बताता रहांगा और साथ साथ हम रेसिपी बनाते रहेंगे केरियों का, सीजन आ रहा है, केरियों के अचार है, केरियों के मुरबे है, टिथिटर्टैन के पिर आम भी आराए, आम की भी बहुत सारे मी Quinn है इंशाला होला बनाते रहें मेरा नंबर जिनके पास है वहां पर आप फर्माईश कर सकते हैं कोई चीज पूछ नियू और ता बिला जचाट पूछ सकते हैं तो इंशाला कंटीनू रहेंगे आप इसाथ सुबू जो सत्य बजे रिपीट है लंदो ठीक है सुबू जो सत्य बजे रिपीट है लंदो आएंजे लावा किचन वित फैसल धर्ती टीवी ता सर्च कंदो तांके तमाम एपीसोड होते मिलन दा उनके सब्सक्राइब जरू कर जो तड़े तांके नोटिफेकेशन जड़े अपलोट सिंदों जो नोटिफेकेशन अची एंदो कर दूंजे साफ सांग जो सीजन अची पर अंबजे साफ सांग रेसे पीज़ें तां उबी तांके ठायर सिखाल में पाटातान जो आने ते पानी थियां लगवा खोश्क बाहें जी तेसके उता तके बिल्कुल एडा थ यह बिल्कुल होने तियार तियार शुरूत ही रहें ज़िए पटाटा संजा गरी मिंदा तो पुसा इन जिनना सी सावा था जब भी चावल बनाएं पानी पहले ना डालें पानी हमेशा बाद में डाला करें पहले चावल डालें बीगावा उसके बाद आप उसमें पानी डाला करें एक इंच पानी उपर हो तो कभी भी आपका चावल तूटे गा नहीं यह देखें बिल्कुल परफेक्ट एक एक दान अलग बनता है इस तरह यह चावल हमारे हो गए त्यार अगर आप इससे फ्रूखे भी खाएंगे ना चावल तो बहुत ही आपको जबस मैजिंग से लगएंगे ठीक है चावल को हम करते हैं डेश ओड चावल बिल्कुल राम सा ठांदायन कोहिन में परिशानी जी गालना हों मुणे लQué करत ऐसे स साधिर के सादगे लगए डई के साध के सद भी आप खाएंगे तो आपको बड़ा जब्रस लगेगा मटर का सीजन है अच्छा मटर का बताता चलू कि मटर को आपने किस तरह प्रिजर्फ करना है मटर अब सस्ता हो गया क्योंकि मटर का सीजन अब जाने वाला है तो मटर आप ज्यादा लें सस्ते हैं तो शौक से खाते हैं आप चाते हैं कि पूरा साल या छे महीने आप मटर को इंज्वाई कर सकें तो मटर पांच किलो का बता रहा हूं कि पांच किलो मटर अपने लिया उसको अपने छील लेना ठीक है पांच किलो मटर तेस पता जो आता है ने चावलों में निकाल दिया पर यह डिश में डले अच्छा नहीं लगता तो बस सिंपल आपके मटर बले चावलों गए त्यार में मटरों का भी आपको बता रहे हूं जब है यह चांवलों सो त्यार तियार धिया है मटर नवारा है जी खुशबू हो लज़द है उन्हें अच्छे पही चाकरणा है ने साबित गरम मसालों को विदाला होना होन खाडाटों जबस को तामाटर के आपको पीसीज नज़र आ रहे होंगे तो तामाटर के पीसीज ब तीकहे यह और यहाँ पे हमारे आलू तयार हो गाई सो मक्र का बतारा था में पांच किलो मटर आपने है लिया चील लिया ही आपने बड़े पतिल पानी डॉला पानी को मेरे वाइल होने लिए लुथ में वायल से दो खाने कहने हैं बदिए वायल से ड़ और शाय करते हैं खाहिकश किए छया ऑ बदाउने वायल टालेको और मीन जर dow फहले छर्नी इसान फिह दम बेंगे हैं जाएं धपर की तरह न्या निकल जाएगा फिर उसके बाद आपने दूद वाली थेलियां जैसे होती हैं कोई डबे हैं कोई शॉपलर जो चोटे चोटे उसमें जितने आपको यूज करने एक पाउ वादा पो इसता पैकेट्स बना के फ्रीज कर दें कभी खराब नहीं होंगे बड़े जबर्स बनेंगे कभी इसमें स् चमचोलून की जन्दो पाणी में जड़े बॉइली के चन्ड लगें दी मटर वीच जो चुलो बंद के चरियो ट्रे का चार मिंट मटर उन में चले जो वदिक बॉइल ना करना है त्रे का चार मिंटन का पो चानी जी होंदी है ना जिवें चावर चानन दाई हो बॉइल च पक्तेट गए ताताथ बात करते रहें और यह दाही के पानी में मैंने इसको खुष कर दिया दाही के ताद वड़ा जबरस फ्लीवर देगा गर्मिया है तो इस तरह के आलूआ बनाएंगी तो बहुत ही जबरस तागेंगे चूला बंकर देते हैं और से भी कर देते हैं डे पर तेंशन होता है कि यह खराब ना हो जाए या आलू के कबाब जैसे बनते हैं तो आलू के कबाब निकाल के आप रखती है तो वह पानी चोड़ देते हैं चिपकना चुछ जाते हैं तो टूटना चुछ जाते हैं इनके बारे में भी नेक्स एपिसोड में आपको कि परेशानियों के हलों सबस्क्राइब हैं तब निक्सक्राइब हो दो और आप लोंगी के वारे में तौछ भी प्याक्रमाइश हो गएए ब्रत्क के साथ खाएं तो बड़े जबर्स से ही मैंने आपको आलू बनाना सिखा दी और उसके साथ मत्र वाले चावार तो कल ये रिपीट चलेगा सुबा साथ बज़े ठीक है यूट्यूब पे हमारा चैनल बना हुआ है वहां पर आप दे सकती है धरती टीवी इंटर्टैंडमेंट पर आप जाएंगी तो वहां पर आपको किचन विद फैसल सर्च करेंगी आपको रेसिपीज मिल जाएंगी सुबा साथ बड़े रिपीट चलेगा अपना बहुत साथ खाल रखेगा नेक्स्ट एपिसोड में नहीं रेसिपी के साथ मुलाकात होगी तब तब तक दूआओं झाल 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 झाल